Hi friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ होममेड पास्ता, वो भी आटे से, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो चलिए अब हम बनाते हैं।
तो होममेड पास्ता के लिए मैंने यहाँ पे आटे को गूँथ कर पहले से ही 10 मिनट रेस्ट पे छोड़ दिया था। इसके बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। और रिफाइंड ऑयल ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड कर दूँगी। नमक ऐड कर लेने के बाद अब हम इसे अच्छे से गूँथ लेते हैं। रिफाइंड ऑयल ऐड करने से जो पास्ता है वो एकदम सॉफ्ट बनकर रेडी होता है। तो इसके बाद अब हम इसे अच्छे से गूँथ लेते हैं। तो जो आटा है वो एकदम अच्छे से गूँथ लिया मैंने। इसके बाद अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ कट करेंगे। यहाँ पे ज़्यादा बड़ी लोइयाँ नहीं कट करनी है छोटी छोटी लोइयाँ कट कर कर अब हम इसे बेल लेते हैं। तो मैंने चकला बेलन पे थोड़ा सा आटा ले लिया हुआ है। इसके बाद अब हम पूड़ियों के शेप में इसे बेल लेंगे, उसे ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। तो मैं यहाँ पे पूड़ी के शेप में इसे बेल लेती हूँ। तो यहाँ पे बेल कर रेडी कर लिया। इसके बाद से एक हमने पेन ले लिया हुआ है, आप चाहे तो पेंसिल वगैरह जो भी आपके पास है वो ले इसे अच्छे से फोल्ड कर लें। तो साइड में मैंने थोड़ा सा पानी लगाया हुआ है ताकि ये जो रोल है वो हमारा अच्छे से चिपक जाए। तो मैंने इसे पानी लगाकर अच्छे से थोड़ा सा फोल्ड कर लिया हुआ है। इसके बाद हम पेन को निकाल लेंगे। तो ये बहुत ही स्मूथली पेन जो है वो बाहर निकल आएगा और इसके बाद हाथों की सहायता से हल्का सा हम प्रेस कर लेंगे। और इसी तरह आप सारे के सारे जो है रोल बनाकर तैयार कर लें। मैंने तो यहाँ बना लिए हुए हैं। तो चलिए अब हम इसे स्टीम कर लेते हैं। तो मैंने स्टीमर को पहले से ही रख दिया हुआ था गर्म होने के लिए। इसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लूँगी ताकि जब हम रोल को स्टीम करें तो वो बिल्कुल भी चिपके ना। तो मैं एक एक करके अब सारे ही आटे के रोल को स्टीमर में रख दूँगी और इसे ढककर हम कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से स्टीम कर लेंगे। 10 से 15 मिनट बाद एक बार हम चेक कर लेते हैं रोल जो है हमारा आटे का वो स्टीम हुआ है या नहीं। तो ये देखिए मैं इसे टच कर रही हूँ तो ये बहुत ही अच्छे से प्रेस हो जा रहा है, यानी कि स्टीम हो चुका है। तो इसके बाद अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे सारे ही रोल को। प्लेट में निकाल लेने के बाद मैं इसे ठंडा हो जाने देती हूँ 10 से 15 मिनट बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रोल जो है हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे कट कर लेंगे। तो आप चॉपिंग बोर्ड पे एक एक करके इसे कट कर लें। मैंने यहाँ पे ज़्यादा मोटे मोटे पीसेस नहीं किए हुए हैं, तो एकदम पतले पतले पीसेस में मैंने यहाँ पे कट कर लिया हुआ है। तो मैंने यहाँ पे सारे ही रोल को कट कर लिया हुआ है। इसके बाद अब हम इसे यहाँ पे तड़का लगा लेंगे। तो सबसे पहले मैं एक पैन ले लूँगी। पैन में यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, मैंने यहाँ पे चॉप किया हुआ अदरक ऐड किया हुआ है। अदरक को हल्का सा स्टर कर लेते हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी चिली। यहाँ पे मैंने ग्रीन चिली का यूज़ किया हुआ है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लें। थोड़ा सा चिली भी हम स्टर कर लेंगे।
इसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज ले लिया हुआ है। प्याज को भी अच्छे से हम दो से तीन मिनट तक भून लेते हैं ताकि जो प्याज का कच्चापन है वो बिल्कुल भी ना रहे। तो यहाँ पे भून लेने के बाद मैं इसमें अब ऐड करूँगी पत्ता गोभी, वो भी बारीक कटी हुई। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पत्ता गोभी का यूज़ किया हुआ। अगर आपके पास और भी सब्ज़ियाँ तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी को ऐड करने के बाद गैस को हाई फ्लेम पे रखते हुए इसे हल्का सा भून लिया। इसके बाद हम इसमें सॉसेस ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे रेड चिली ऐड किया हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे टमाटो सॉस भी ऐड कर लेंगे। टमाटो सॉस ऐड करने के बाद यहाँ पे हम नमक ऐड करेंगे। अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप नमक ऐड कर लें। ऐड करने के बाद अब गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पे रखते हुए सॉस को हम सारे वेजिस के साथ अच्छे से स्टर कर लेंगे। तो जैसे ही ये सॉस और जो हमारा वेजिस है वो अच्छे से स्टर हो जाएगा तो इसके बाद जो इसके बाद जो हमने आटे के रोल को कट करके रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद कंटिन्यू इसे हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे सारे मसालों के साथ। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट ये सारे मसाले हमारे भून कर रेडी हो चुके हैं पास्ता के साथ। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा सोया सॉस। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सोया सॉस ऐड कर लिया हुआ है। इसके बाद अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखते हुए गैस को। और अच्छे से मिक्स करने के बाद ये होममेड हम पास्ता हमारा बनकर एकदम रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो अगर आप सबको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो आप अपने अपने घर में बनाइएगा और एक बार इसे ट्राई कीजिएगा।
तो होप गाइज आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video.